नमस्कार दोस्तों CSN World में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं एटम 1.0 की तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी की लाँच हो गई है बिना ड्राइविंग लाइसेंस वाली देश की सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक बाइक सिंगल चार्च में चलेगी 100 किलोमीटर आईए जानते हैं इसके बारे में इसके कीमत के बारे में और जानकारी भारतिय बजार में इलेक्ट्रिक वाहनों की डिमांड तेजी से बढ़ रही है आए दिन वहाँ निर्माता कंपनिया एक से बढ़ कर एक मॉडलों को पेश करने में लगी है रिशेश कर इलेक्ट्रिक दो पहियां सेग्मेंट में स्टार्टप कंपनियों ने तेजी से सक्रियता दिखाई है अब हैदराबाद की एक और स्टार्टप कंपनी आटो मोवेल प्राइवेट लिमिटेड ने घरेलू बाजार में अपनी नई इलेक्ट्रिक मोटर साइकल एटम 1.0 को लाँच किया है आकरशन लोग और दमदार इलेक्ट्रिक मोटर से सजी इस बाइक की शुरुआती कीमत महज 50,000 रुपे तै कही गई है इस लिहाजा से यह देश में मौजूद सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक बाइक है कमपनी इस बाइक का प्रोडक्शन तिलंगाना के ग्रीन फील्ड स्थित मैनिफेक्ट्रिंग फैसिलिटी में कर रही है कमपनी की शमता प्रती वर्ष 15,000 रुप वाहनों के प्रोडक्शन की है दरसल एटम 1.0 एक लो स्पीड एलेक्ट्रिक बाहन है यानि की इसकी अधिकतम स्पीड 25 किलोमेटर प्रती घंटा है इसलिए इस बाइक को ड्राइव करने के लिए ना तो कोई रिजिस्ट्रेशन की जरुवत है और ना ही इसके लिए ड्राइविंग लाइसेंस की ही जरुवत पड़ेगी कमपनी का दावा है कि इस बाइक में सिंगल चार्ज में 100 किलोमेटर तक का ड्राइविंग रेंज परदान करने की शमता है इसके अलावा कमपनी बैटरी के साथ 2 साल की वारंटी भी दे रही है इसमें जो बैटरी पैक दिया गया है उसका वजन महज 6 किलो ग्राम है कमपनी का दावा है कि इस बाइक को फुल चार्ज होने के लिए महज एक यूनिट तक ही बिजली की खपत होगी यानि की महज 7 रुपे से लेकर 10 रुपे में ही यह बाइक फुल चार्ज हो जाएगी यदि आपको रोजाना 100 किलो मेटर तक की ड्राइविंग करने करते हैं या करनी है तो आप 10 रुपे से भी कम खर्च में ड्राइविंग का मज़ा लेज सकते हैं एटम 1.0 इलेक्टरिक बाइक में कमपनी ने 24 फेट बाइक टायर का प्रयोग किया है इसके अलावा लो सीट और एलेडी हेड्लेम्स के साथ इंडिगेटर्स और टेल लाइट भी दिया गया है इस बाइक में फुली डिजिटल डिस्पले दिया गया है इस बाइक को तयार करने में तकरीबन 3 साल तक का समय लगा है इस बाइक में लीथियम बैटरी का प्रयोग किया गया है तो ये थी एटम 1.0 अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें धन्यवाद